नाजरे एकराम WhatsApp एप को लेकर एक बड़ी खबर सामें निकल कर आई है नाजरीन नाजरे एकराम 24 अक्टबर 2023 से कुछ Android phone में WhatsApp काम नहीं करेंगा जिहा नाजरेन कुछ पुराने वर्जन के Android smart phones में WhatsApp काम नहीं करेंगा उसकी वज़ा ये बताई जा रही है के WhatsApp में कुछ नए अपडेट्स रिलीस होने वाले हैं जिसमें बिजनेस के लिए पेमेंट्स कर सकते हैं, UPI पेमेंट्स कर सकते हैं जिसके तहट WhatsApp अप का मेमोरी कुछ ज्याद होने की वज़े से ये पुराने Android phones में वाट्स अप काम नहीं करेंगा जराय के मताबिक बताया जा रहा है के ये Android OS वर्जन में 4.1 जो वर्जन है वो वर्जन के समतमाम मूबाइल में WhatsApp काम नहीं करेंगा जबके वर्जन 5 में Android का ऑपरेटिंग सिस्टम वर्जन 5 में WhatsApp काम करेंगा पुराने वर्जन के मूबाइल के कुछ नाम की लिस्ट सामें निकल कर आई है जिसमें Nexus 7 4.2 Android phone है जिसमें Samsung Galaxy Note 2 है HTC One है Sony Erection Z है LG Optimum G Pro है Samsung Galaxy X2 है Samsung Galaxy है है और HTC Sensation है Motorola है और Sony Erection X2 है Motorola Zoom है Samsung Galaxy Tab इसके अलावा Asus E Pay Transformer है XR Icon या Tab है और Samsung Galaxy X है है और HTC Desire HD है LG Optimus 2X के अलावा Sony Erection Xperia Air 3 के जैसे Mobile phones में भी WhatsApp आप काम नहीं करेंगा 24 अक्टोबर 2023 में ये तमाम मुबाइल्स में WhatsApp काम करना रोगडिंगा WhatsApp नहीं चलेगा जराय के मताबिक बताया जा रहा है के मेटा फॉंडर और CEO मार्क जूबर्ग बर्ग ने हाली में हिंदुस्तान में नए फ्यूचर्स का एलान किया है जिसके तहत सियासर.ड़ काम के निउस नेटवर के हवाले से हम ये तमाम तफसिलाथ हम आपको दिखाने जा रहे है हम देनी ताज़तिन खबों से बाख़बर हैने के लिए चैनल को यूट्यूब पर जरू सब्सक्काइब करें फेस्बूप ट्यूट है इस्टेग्राम पर जरू शेकर